हेलो स्टूडेंट्स, नवोदय में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे केमिस्ट्री के बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, जो कि सैनिक और Navodaya School Class 9 के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसे आप अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा और अगर कहीं आपको कोई डाउट रह जाता है या फिर समझ में नहीं आता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं। इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो टॉपिक है वो है एटॉमिक नंबर क्या होता है। तो एटॉमिक नंबर को जेड से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मल डेफिनेशन है कि number of protons in a atom या फिर number of electrons in electrically neutral atom. अब यहाँ पे एक टर्म है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम, उसे मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ। जैसे मान लीजिए एक एटम हो गया या फिर आयन हो गया क्लोरीन माइनस, ठीक, दूसरा हो गया पोटेशियम प्लस और तीसरा हो गया सोडियम। तो यहाँ पे देखिए क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज है और पोटेशियम पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ये दोनों इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं हुए। जबकि सोडियम पे कोई चार्ज नहीं है, ना प्लस चार्ज है और ना ही नेगेटिव चार्ज है, तो ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम हुआ। अब इस एटम में जितने सारे इलेक्ट्रॉन होंगे ना, वही इसका एटॉमिक नंबर होगा, या फिर जितने प्रोटॉन होंगे वो इसका एटॉमिक नंबर हो गया। तो एटॉमिक नंबर का फॉर्मल डेफिनेशन हो गया number of protons in atom और number of electrons in electrically neutral atom. Proton को पी से डिनोट करते हैं और इलेक्ट्रॉन को ई से डिनोट करते हैं और एटॉमिक नंबर को जेड से डिनोट करते हैं। एक उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, मैंने एक इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम लिया हुआ है जो कि एल्यूमिनियम का है। तो ये तेरह जो हो गया इसका, ये एटॉमिक नंबर हो गया और 27 इसका मास नंबर हो गया। अब देखिए यहाँ पे एटॉमिक नंबर क्या है, तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम है, तो जो इसका जितने इलेक्ट्रॉन होंगे इसमें वही उसका एटॉमिक नंबर हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्मल डेफिनेशन। तो एटॉमिक नंबर इसका हो गया तेरह और प्रोटॉन कितने होंगे, तो जितने इसका एटॉमिक नंबर होगा जो वही उसका नंबर ऑफ प्रोटॉन भी होगा, और जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम में, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इक्वल होते हैं किसी न्यूट्रल एटम में। तो एटॉमिक नंबर तेरह हो गया, प्रोटॉन भी तेरह हो गया और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी तेरह हो गया। ठीक, अब एक नोट है, इसे आप याद कर लीजिएगा, each atom has a unique atomic number. ऐसा नहीं होगा कि किसी एलिमेंट का एक से ज़्यादा एटॉमिक नंबर हो सकता है। जैसे कार्बन का एटॉमिक नंबर छः होता है तो कार्बन जितने भी कार्बन होंगे उस सभी का एटॉमिक नंबर बस छः होगा। तो एटॉमिक नंबर होता है वो यूनिक होता है।
अगला टॉपिक है मास नंबर। तो मास नंबर क्या होता है? मास नंबर को सबसे पहले ए से डिनोट करते हैं, कैपिटल ए से, और इसका फॉर्मल डेफिनेशन होता है number of protons in a atom plus number of neutrons in a atom, या फिर कहिए टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स, मतलब सम ऑफ प्रोटॉन्स और सम ऑफ न्यूट्रॉन्स को ही टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं। उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पे देखिए, हमने फिर से एल्यूमिनियम का एक एटम लिया हुआ है जिसका एटॉमिक नंबर हो गया तेरह और मास नंबर हो गया ट्वेंटी सेवन, ठीक। तो एटॉमिक नंबर तो हमारा तेरह है, तो फिर इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने होंगे? तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स का ये फॉर्मूला देख लीजिए, जो एटॉमिक नंबर है वही उसका नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी होंगे, तो ये भी तेरह हो गया। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे? तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी इसके तेरह हो जाएंगे। मास नंबर कितना है? ट्वेंटी सेवन दिया गया है, और मास नंबर का फॉर्मूला क्या है? Number of protons plus number of neutrons. तो ये हमने फॉर्मूला लिख लिया, आप इसे नोट कर लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा। अब इसमें क्या करेंगे हम, जो हमारे पास ये वैल्यूज़ है वो डाल देंगे। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे? Mass number minus number of protons. तो मास नंबर कितना है? ट्वेंटी सेवन, और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितना है? थर्टीन। तो हमारा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे? चौदह। तो हमने अभी देखा एटॉमिक नंबर क्या होता है, मास नंबर क्या होता है। आगे फिर हम कुछ अलग-अलग तरह के जो हमारे ये होंगे केमिकल टर्मिनोलॉजी है वो समझने की कोशिश करेंगे। एक जो टर्म आता है स्ट्रक्चर ऑफ एटम में वो होता है आइसोटोप्स। तो आइसोटोप्स का डेफिनेशन क्या है? The atoms of the same element having same atomic number but different mass number are called isotopes. मतलब एक ही एलिमेंट जिसके एटॉमिक नंबर तो सेम हो लेकिन मास नंबर अलग-अलग हो उसे आइसोटोप्स कहते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने नीचे आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन का एग्जाम्पल लिया है, ठीक। तो अगर एटॉमिक नंबर तो उनके क्या है, सेम होंगे, same element having same atomic number, यहाँ पे सेम होगा, सेम एटॉमिक नंबर, और मास नंबर क्या होगा, डिफरेंट मास होगा। यहाँ पे देखिए हमने हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स लिए हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। यहाँ पे देखिए सबके एटॉमिक नंबर क्या है, सेम है, वन वन वन, ठीक। जबकि मास नंबर देखिए यहाँ पे इसका मास नंबर है वन, यहाँ पे टू और यहाँ पे थ्री। तो एटॉमिक नंबर सेम है जो कि वन है, मास नंबर अलग-अलग है। प्रोटियम का मास नंबर वन है, ड्यूटेरियम का दो है और ट्रिटियम का थ्री है, ठीक। यहाँ पे देख लीजिए एटॉमिक नंबर सबके सेम है, वन वन वन, प्रोटियम के वन भी है, ड्यूटेरियम के वन है, ट्रिटियम के वन है। जबकि मास नंबर प्रोटियम का वन है, ड्यूटेरियम का दो है और ट्रिटियम का तीन है।
अब number of neutrons find out कर लेते हैं। तो number of neutrons find out करने का तरीका मैंने आपको ऊपर बताया था, जो मास नंबर है उसमें से नम, एटॉमिक नंबर आप माइनस कर दे तो आपको मास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स मिल जाएंगे। तो मैं प्रोटियम का बता देता हूँ। प्रोटियम का एटॉमिक नंबर क्या हो गया, ये प्रोटियम है मान लीजिए, प्रोटियम को मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। मास नंबर कितना है इसका, मास नंबर है एक और जेड कितना है इसका वन। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या होता है, ए माइनस पी, और पी बराबर जेड होता है, हमने देखा है जो एटॉमिक नंबर होता है वही नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी होता है। तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो प्रोटियम के लिए हमने लिख रखा है जीरो। इसी तरह आप ड्यूटेरियम का भी निकाल सकते हैं और ट्रिटियम का भी निकाल सकते हैं। अब देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ आइसोटॉप्स क्या होते हैं। तो पहला property, chemical properties of all the isotopes of the same element is same. देखिए कार्बन है, पानी आप लीजिए, चाहे नल से पानी लीजिए, चाहे आप कल से लीजिए या फिर कि-, किसी और सोर्स से पानी लीजिए, वो है तो पानी, तो उसके केमिकल प्रॉपर्टीज तो वही रहेंगे कि वो एच टू ओ से बना रहेगा। हो सकता है कि प्योरिटी अलग-अलग हो, लेकिन उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है वो सेम रहेंगे। अगला है the electronic configuration of all the isotopes of same element is same. देखिए यहाँ पे एटॉमिक नंबर सेम है तो उसके नंबर ऑफ जो है इलेक्ट्रॉन्स वो फिक्स्ड होंगे। सेम एटॉमिक नंबर है, सेम एटॉमिक नंबर मतलब इलेक्ट्रॉन्स फिक्स है, इलेक्ट्रॉन्स फिक्स्ड है। अब इलेक्ट्रॉन फिक्स्ड है तो फिर उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कोई चेंज नहीं होने जा रहा। जो चेंज हो रहा है वो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स चेंज हो रहा है आइसोटॉप्स में, ठीक, तो वो उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम रहेगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है the physical properties like mass, boiling point, melting point of isotopes of same element are different. तो ये फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गए जो आइसोटॉप्स के, वो अलग-अलग होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है isobars. The atoms of different elements with different atomic number but same mass number. यहाँ पे देखिए डिफरेंट एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर क्या होगा, डिफरेंट होगा, मास नंबर क्या है, सेम होगा। नीचे मैंने दो एग्जाम्पल ले रखे, मैं समझा दे रहा हूँ आपको। यहाँ पे देख लीजिए कार्बन का, कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना हो गया, कार्बन का एटॉमिक नंबर हो गया छः और मास नंबर क्या हो गया, मास नंबर हो गया चौदह, ठीक। और यहाँ पे नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या हो गया, सात, मास नंबर क्या हो गया, चौदह। यहाँ पे देखिए दो अलग-अलग एलिमेंट है, कार्बन और नाइट्रोजन। तो यहाँ पे दिख, दिख गया आपको पहला डिफरेंट एलिमेंट्स। अब देखिए यहाँ कार्बन का एटॉमिक नंबर छः है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात है, तो डिफरेंट एटॉमिक नंबर भी हो गया। और अगला है सेम मास नंबर, तो देखिए दोनों का मास नंबर सेम है। तो आइसोटॉप्स में क्या हो गया कि आइसोबार्स में हो गया कि मास उनका सेम होगा और एटॉमिक नंबर डिफरेंट होगा, मतलब दो अलग-अलग एलिमेंट होंगे जिनके एटॉमिक नंबर अलग-अलग है लेकिन मास नंबर सेम है, उन्हें हम आइसोबार्स कहते हैं। जबकि आइसोटोप्स में क्या होता है, एटॉमिक नंबर सेम होता है, मास नंबर अलग-अलग होता है। तो इन दो पॉइंट्स को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं पीडीएफ दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं फिलहाल। नेक्स्ट है आइसोटोन्स। उसका फॉर्मल डेफिनेशन देखते हैं। The isotones may be defined as atoms of different elements. तो इसे हाईलाइट कर लेता हूँ। Atoms of different elements containing same number of neutrons. यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या होंगे, सेम होंगे, लेकिन जो एटम है वो अलग-अलग एलिमेंट्स के होंगे। और एग्जाम्पल मैंने ले रखा है यहाँ पे, मैं इसे अच्छे से दिखा दे रहा हूँ आपको। यहाँ पे मैंने कार्बन 13 ले रखा है और यहाँ पे नाइट्रोजन 14 ले रखा है। तो आइसोटोन्स में क्या होता है, जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हो गए वो इक्वल होते हैं। तो पहले कार्बन का मैं दिखा दे रहा हूँ। मास नंबर कितना हो गया कार्बन का, 13, और एटॉमिक नंबर कितना हो गया, 6। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, ए माइनस जेड, क्या हो गया, 13 माइनस 6, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स 7 हो गए। और उसी तरह मैं नाइट्रोजन का ले, ले रहा हूँ, इसके मास नंबर कितना हो गया, 14, एटॉमिक नंबर क्या हो गया, 7। तो number of neutrons in carbon कितने हो जाएंगे, नाइट्रोजन में है सॉरी, 14 माइनस 7। यहाँ पे देख लीजिए दो अलग-अलग एलिमेंट है, कार्बन और नाइट्रोजन, और उनके जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है वो सेम है, ठीक। तो ऐसे एलिमेंट्स या फिर atoms of different elements having same number of neutrons are known as isotones. और मैंने यहाँ पे एक और एग्जांपल लिया है, इसका भी आप देख सकते हैं। इसमें न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, 30 माइनस 14 जो कि 16 हो गया। फास्फोरस में कितने न्यूट्रॉन्स होंगे, 31 माइनस 15, 16 न्यूट्रॉन्स यहाँ भी आ गए। और सल्फर में 32 माइनस 16 जो कि 16 न्यूट्रॉन्स इसमें भी है। तो देखिए अलग-अलग एटम्स है, ये सिलिकॉन का एटम हो गया, ये फास्फोरस एटम है, यहाँ पे सल्फर एटम है। Atoms are different but the thing is the number of neutrons in their nucleons is equal, that is same, that is 16। तो अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम्स जिनके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम होंगे उसे आइसोटोन्स कहते हैं। आप आइसोटोप्स, आइसोबार्स, आइसोटोन्स को अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि कंफ्यूजन होता है। अगर कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट टॉपिक है आइसो इलेक्ट्रॉनिक।
इसका फॉर्मल डेफिनेशन है आयन और एटम और molecule which have the same number of electrons. यहाँ पे देख लीजिए, same number of electrons are called as isoelectronic species. तो इसमें आयन भी हो सकता है, मतलब कोई चार्ज हो सकता है, आयन मतलब कोई पॉजिटिव चार्ज हो या नेगेटिव चार्ज हो, एटम हो सकता है या फिर कोई मॉलिक्यूल हो सकता है, having the same number of neutrons are called isoelectronic species. Chlorine का देख लीजिए, क्लोरीन का ऐसे एटॉमिक नंबर 17 होता है और माइनस दिया हुआ है, मतलब उसने एक इलेक्ट्रॉन ले रखा है, ठीक। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, 18। आर्गन ले लीजिए, आर्गन पे कोई चार्ज नहीं तो इसमें एटॉमिक नंबर 18 होता है, तो इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी 18 हो गए। पोटेशियम ले लीजिए, एटॉमिक नंबर होता है 19, लेकिन इसने क्या किया है, एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे रखा है, तो एक इलेक्ट्रॉन कम हो गए इसके, इसमें भी कितने हो गए इलेक्ट्रॉन्स 18 है, इसमें भी 18 है, इसमें भी 18 है और इसमें भी 18 है। आगे देखते हैं कैल्शियम, कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है 20, लेकिन इसने दो इलेक्ट्रॉन किसी को दे रखे हैं, तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन बचे, 18। तो देख लीजिए अलग-अलग स्पेसीज है या फिर कहिए एटम है, ये क्लोरीन का एटम हो गया, आर्गन का एटम हो गया, पोटेशियम का एटम हो गया और ये कैल्शियम का एटम हो गया, लेकिन इनमें जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो कि सेम है, that is 18। तो आयन और एटम और molecules having the same number of electrons are known as isoelectronic species. मैंने कोशिश किया है कि प्रत्येक टॉपिक इसमें कवर कर लूँ, like isotones, isotopes, isobars, isoelectronics, atomic number, mass number. Hope अच्छे से समझ आया होगा आपको। अगर कोई डाउट रह जाता है या फिर कुछ नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और इस PDF का link मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और किसी और टॉपिक पे आपको चाहिए तो उसके लिए भी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.